Haryana Police भर्ती का सपना देख रहे युवाओं को बड़ा झटका लगा है।...जैसा कि आप सब जानते हैं कि हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से विधानसभा चुनाव की घोषणा से पहले छप्पन सौ पदों पर पुलिस भर्ती के लिए अधिसूचना जारी की गई थी। इस भर्ती के लिए आवेदन भी मांगे जा चुके हैं, मगर फिलहाल यह भर्ती थम चुकी है। HSSC ने 16 अगस्त को हरियाणा पुलिस सिपाही की भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया था। इनमें पुरुष सिपाही के 4000, महिला सिपाही के 600 और आईआरबी पुरुष सिपाही के 1000 पद शामिल हैं। इन पदों के लिए सिर्फ CET पास उम्मीदवार ही आवेदन कर सकते थे। सभी सेट पास उम्मीदवारों को 24 सितंबर तक आवेदन करने का समय भी दिया गया था। इन पदों के लिए युवा आवेदन कर चुके हैं, मगर अभी तक इन पर आयोग ने आगे की भर्ती प्रक्रिया शुरू नहीं की है। कांग्रेस ने विधानसभा चुनाव से ठीक पहले निकली पुलिस की भर्ती की शिकायत चुनाव आयोग से की थी। तब आयोग की तरफ से दावा किया गया था कि यह विज्ञापन दिन में दोपहर डेढ़ बजे अपलोड कर दिया गया था। हालांकि हरियाणा में चुनाव आचार संहिता के दौरान हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन और हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन की सरकारी भर्तियों पर भारत चुनाव आयोग ने बड़ा एक्शन लेते हुए रोक लगा दी थी। हरियाणा में अगला CET भी आयोजित किया जाना है, जिसके लिए युवा लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं।